बेसिस ऑफ अपॉर्शनमेंट करने वाले हैं हम लोग कि किस बेसिस पे हम लोग एक्सपेंस को अपोर्शनमेंट करेंगे, किस बेसिस पे हम लोग एक्सपेंस को बांटेंगे, ये हम लोग इस वीडियो में सीखने वाले हैं। तो देखिए, ग्रॉस प्रॉफिट या ग्रॉस लॉस, ये हम लोग रेशियो निकालना सीख चुके हैं, ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो या ग्रॉस लॉस रेशियो। सबसे पहले हम लोग क्या सीखे थे, टाइम रेशियो सीखे थे। टाइम रेशियो किस तरह से निकालते थे, तो टाइम रेशियो के लिए हम लोग करते थे क्या, जो जितना भी प्री पीरियड का होता है, प्री पीरियड का जितना भी पीरियड हो गया एंड पोस्ट पीरियड हो गया, उस दोनों का हम लोग क्या करते थे, रेशियो करते थे। तो ये हम लोग का हो गया था क्या, टाइम का। अब ग्रॉस प्रॉफिट या ग्रॉस लॉस के टाइम में हम लोग को सेल्स रेशियो देखना होता है। क्या होता है, सेल्स रेशियो। तो सेल्स रेशियो में हम लोग इससे पहले वाले वीडियो में सीख चुके हैं कि सेल्स रेशियो किस तरह से निकालते हैं। तो ये हो गया। अभी बेसिस ऑफ अपॉर्शनमेंट में ग्रॉस प्रॉफिट या ग्रॉस लॉस को हम लोग किस रेशियो में बांटेंगे, ये चीज़ सीखने वाले हैं। तो यहाँ देखिए, इसमें दे रखा हुआ आइटम कि किस किस आइटम को किस रेशियो में हम लोग को बांटना है, किस किस आइटम को किस रेशियो में बांटना है। तो देखिए, ग्रॉस प्रॉफिट या ग्रॉस लॉस को हम लोग को किस रेशियो में बांटना है, तो सबसे पहले हम लोग को देखना होगा सेल्स रेशियो, किस भी रेशियो में बांटना है हम लोग ग्रॉस प्रॉफिट या ग्रॉस लॉस को सेल्स के रेशियो में बांटेंगे। अब पढ़ लेते हैं इसमें, on the basis of turnover in the respective period. तो यहाँ पे दे रखा हुआ on the basis of turnover, तो टर्नओवर ओवर के बेसिस पे हम लोग क्या करेंगे, इसे बांटेंगे। किसे बांटेंगे, ग्रॉस प्रॉफिट या ग्रॉस लॉस को बांटेंगे हम लोग टर्नओवर के बेसिस में। अब सम्स में, अगर सम्स में टर्नओवर ना दे रखा हो, सम्स में क्या चीज़ नहीं दे रखा होगा, टर्नओवर नहीं दे रखा होगा, तो उस टाइम में ऑन द बेसिस ऑफ हम लोग क्या बांटेंगे, कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड, मतलब सीओजीएस के बेसिस पे हम लोग बांटेंगे। ग्रॉस प्रॉफिट या ग्रॉस लॉस को हम लोग को सबसे पहले, सबसे फर्स्ट प्रेफरेंस किसको देना है, तो फर्स्ट प्रेफरेंस किसको देना है, सेल्स रेशियो को। सेल्स रेशियो को हम लोग को क्या करना है, फर्स्ट प्रेफरेंस देना है। अगर सेल्स रेशियो सम्स में नहीं दे रखा होगा तो हम लोग सीओजीएस का भी रेशियो ले सकते हैं ग्रॉस प्रॉफिट या ग्रॉस लॉस को अपोर्शनमेंट करने के लिए। तो ये हो गया हम लोग का। अगर ये भी नहीं दे रखा होगा, अगर देखिए सबसे पहले हम लोग को देखना है सेल्स रेशियो है कि नहीं, तो सेल्स रेशियो अगर दे रखा हुआ है तो ओके, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर सेल्स नहीं रेशियो नहीं दे रखा होगा तो दूसरा हम लोग क्या मानेंगे, सीओजीएस। अब सीओजीएस भी नहीं दे रखा होगा तो उस टाइम में हम लोग किस रेशियो में बांटेंगे, टाइम रेशियो में बांटेंगे। उस टाइम में हम लोग क्या किस रेशियो में बांटेंगे, टाइम के रेशियो में बांटेंगे gross profit and gross loss को अपॉर्शनमेंट करेंगे। तो ये समझ में आ गया आप लोग को। अब ये अभी आप लोग को अगर समझ में नहीं आ रहा है तो कोई बात नहीं, जब हम लोग सम्स करेंगे उस टाइम में आप लोग को अच्छे से ये क्लियर हो जाने वाला है। तो देखिए आगे दे रखा हुआ है, आगे क्या दे रखा हुआ है, हम लोग का फर्स्ट आइटम तो खत्म हो गया। अब सेकंड में क्या दे रखा हुआ है, वेरिएबल एक्सपेंस। जो भी वेरिएबल एक्सपेंस है उसे हम लोग किस रेशियो में बांटने वाले हैं। तो वेरिएबल एक्सपेंस में लिंक विद टर्नओवर, कोई भी वेरिएबल एक्सपेंस जो टर्नओवर के टर्नओवर से क्या रखता हो, लिंक रखता हो। जैसे क्या हो गया, कैरेज।
फिर हो गया कार्टेज आउटवर्ड, फिर सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन एक्सपेंस, फिर commission on selling and selling agent या ट्रैवलिंग, ट्रैवलिंग एजेंट, फिर एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंस, फिर बैड डेब्ट्स, फिर ब्रोकरेज, फिर सेल्स प्रमोशन। तो ये जितना भी एक्सपेंस अभी दिखाए हैं आप लोगों को, जैसे कैरेज हो गया, फिर कार्टेज आउटवर्ड्स हो गया, सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन हो गया, commission on, on commission to selling agent या ट्रैवलिंग एजेंट हो गया, फिर एडवर्टाइजमेंट हो गया, फिर बैड डेब्ट्स हो गया, उसके बाद ब्रोकरेज हो गया या सेल्स प्रमोशन हो गया। तो ये जितना भी एक्सपेंस है ये किस, किससे लिंक है, ये किससे लिंक है, तो ये हमेशा लिंक होता है टर्नओवर से, टर्नओवर से ये लिंक होता है। तो जो भी एक्सपेंस, जो भी एक्सपेंस अगर टर्नओवर से लिंक होता है तो उसे हम लोग किस रेशियो में बांटेंगे, सेल्स रेशियो में बांटेंगे। उसे हम लोग किस रेशियो में बांटेंगे, सेल्स रेशियो में। तो ये हम लोग का हो गया। फर्स्ट आइटम हम लोग का क्या था, ग्रॉस प्रॉफिट, उसे हम लोग सेल्स रेशियो में, अगर सेल्स रेशियो नहीं दे रखा होता था तो हम लोग सीओजीएस के रेशियो में, अगर सीओजीएस नहीं दे रखा होता था तो हम लोग टाइम रेशियो में बांटते। तो ये हम लोग का फर्स्ट आइटम हो गया था। दूसरा आइटम है, सेकेंड आइटम में हम लोग का क्या था, सेकेंड आइटम में था कैरेज या क्या कार्टेज आउटवर्ड्स या कैरेज आउटवर्ड्स भी बोल सकते हैं, या क्या हो गया सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन एक्सपेंस, ये हो गया। फिर क्या हो गया, कमीशन अगर मिल रहा है किसको, सेलिंग एजेंट को मिल रहा है या ट्रैवलिंग एजेंट को, मतलब जो सेल, सेलिंग एजेंट हो, जो सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन में काम करता है उस टाइम में जो ट्रैवलिंग होता है तो वो कमीशन हो गया। या एडवर्टाइजमेंट, एडवर्टाइजमेंट हम लोग क्यों करते हैं, एडवर्टाइजमेंट करते हैं क्योंकि सेल हम लोग का क्या हो, इंक्रीज हो, इसलिए हम लोग एडवर्टाइजमेंट करते हैं। तो वो एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंस भी सेल से लिंक है ना, तो ये हो गया। उसके बाद बैड डेब्ट्स, जितना सेल्स होगा उसी पे बैड डेब्ट्स हम लोग निकालते हैं, तो ये सेल्स, सेल्स पे भी ये भी लिंक है। फिर सेल्स प्रमोशन हो गया, तो ये जितना भी एक्सपेंस है उसे हम लोग किस रेशियो में बांटेंगे, सेल्स रेशियो में। हम लोग किसके रेशियो में बांटेंगे उसे, सेल्स रेशियो में। तो ये भी आप लोगों को समझ में आ गया, सेकंड पॉइंट भी समझ आ गया। अब थर्ड पॉइंट में चलते हैं। थर्ड पॉइंट में क्या दे रखा हुआ है, फिक्स्ड कॉमन एक्सपेंस, जो किसी चीज़ से लिंक नहीं होता, जो किसी से लिंक नहीं होता, फिक्स्ड कॉमन एक्सपेंस। एग्जाम्पल के लिए सैलरी, अब सेल्स हो रहा हो नहीं हो रहा उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, जो वर्कर काम करता है उसे सैलरी तो मिलेगा ही। कमीशन ऑन सेलिंग एजेंट, ये तो अलग बात हो गया, कमीशन ऑन सेलिंग एजेंट जिसे कमीशन मिलता है वो तो अलग बात है। सैलरी का मतलब क्या होता है, जो काम करेगा ऑफिस में उसे सैलरी तो मिलेगा ही, चाहे उसमें सेल हो या ना हो। तो वैसा कॉमन फिक्स एक्सपेंस जिसमें, जिसको, जिसे किसी भी, किसी भी चीज़ से लिंक नहीं किया गया जाता है वो किस रेशियो में बांटा जाएगा, तो उसे हम लोग टाइम रेशियो में बांटेंगे। जैसे क्या हो गया, सैलरी हो गया, फिर ऑफिस एंड एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंस हो गया, तो ये एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंस भी क्या हो गया, टाइम रेशियो में। फिर रेंट हो जाएगा, जैसे रेट्स एंड टैक्सेस हो गया, प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी हो गया, टेलीफोन हो गया, टेलीग्राम हो गया, पोस्टेज हो गया, डेप्रिसिएशन हो गया, मिसलेनियस एक्सपेंस। मतलब जितना भी एक्सपेंस है, जितना भी फिक्स्ड एक्सपेंस है जो किसी भी चीज़ से लिंक नहीं हो, उसे हम लोग किस रेशियो में बांटेंगे, टाइम रेशियो में। किस रेशियो में बांटेंगे, टाइम रेशियो में। तो आप लोग को अभी तक में तीन आइटम समझ में आ गया।
सबसे पहला क्या था, ग्रॉस प्रॉफिट या ग्रॉस लॉस, उसे हम लोग सबसे पहले सेल्स रेशियो, अगर सेल्स नहीं मिलता था तो सीओजीएस, अगर सीओजीएस नहीं भी होता था तो फिर हम लोग क्या बांटते थे किसमें, टाइम रेशियो में। दूसरा क्या था, वैसा एक्सपेंस जो सेल्स से लिंक हो, वैसा एक्सपेंस जो किससे लिंक हो, सेल्स से लिंक हो, उसे हम लोग किस रेशियो में बांटते थे, सेल्स रेशियो में। उसके बाद था fixed common expense, fixed common expense या चार्जेस में जैसे सैलरी हो गया, ऑफिस एंड एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंस हो गया, रेंट हो गया, रेट्स हो गया, टैक्सेस हो गया, प्रिंटिंग, स्टेशनरी, टेलीफोन, जितना भी बचा हुआ डेप्रिसिएशन हो गया, तो ये सब सारा किसी भी आइटम से लिंक नहीं होता है, इसलिए हम लोग इसे किस रेशियो में बांटते हैं, टाइम रेशियो में बांटते हैं। तो ये भी आप लोग को समझ में आ गया। अब कुछ एक्सपेंस ऐसा होता है जिसे हम लोग Pre मानते हैं, क्या मानते हैं, Pre इनकॉर्पोरेशन का एक्सपेंस है, और कुछ ऐसा होता है जिसे हम लोग क्या मानेंगे, पोस्ट इनकॉर्पोरेशन का एक्सपेंस है। इसका आप एग्जाम्पल देखिए, इनकॉर्पोरेशन जब भी होता है उससे पहले के आइटम को हम लोग क्या बोलते हैं, Pre बोलते हैं, और उसके बाद वाले को क्या बोलते हैं, पोस्ट बोलते हैं। इसमें तो कुछ प्रॉब्लम नहीं है। इनकॉर्पोरेशन से पहले के आइटम को हम लोग क्या बोलते थे, Pre इनकॉर्पोरेशन आइटम या Pre इनकॉर्पोरेशन पीरियड, और उसके बाद वाले को हम लोग क्या बोलते हैं, पोस्ट। तो देखिए इनकॉर्पोरेशन जब होता है तो वो कंपनी के रूप में फॉर्म हो जाता है, इनकॉर्पोरेशन से पहले तो कंपनी के रूप में फॉर्म नहीं रहता है। तो देखिए इस टाइम में अगर इनकॉर्पोरेशन से पहले पार्टनरशिप हो तो पार्टनरशिप में जो कैपिटल होगा, बोरोइंग होगा, उस पर तो इंटरेस्ट मिलता है ना, वेंडर्स के कैपिटल पर हम लोग क्या देते हैं, इंटरेस्ट देते हैं। तो ये कंपनी फॉर्म होने के बाद तो इंटरेस्ट नहीं मिलेगा कैपिटल पे। कैपिटल पे इंटरेस्ट कब मिलता है, जब पार्टनरशिप फॉर्म हो या कुछ हो तभी तो मिलता है ना कैपिटल पे इंटरेस्ट। कंपनी फॉर्म होने के बाद तो इंटरेस्ट नहीं, डिविडेंड मिलता है। तो उस टाइम में जो भी एक्सपेंसेस हो गया उसे हम लोग क्या मानते हैं, Pre इनकॉर्पोरेशन एक्सपेंस बोलते हैं, Pre इनकॉर्पोरेशन पीरियड वाले एक्सपेंस बोलते हैं। तो ये समझ में आ गया Pre कैसे, क्योंकि कंपनी फॉर्म होने के बाद तो क्या मिलेगा, डिविडेंड मिलेगा, कुछ भी वो सब मिलेगा, और इस टाइम में वेंडर्स कैपिटल पे जो मिलता है एक्सपेंस वो क्या हो गया, इंटरेस्ट जो मिलता है वो क्या हो गया, Pre इनकॉर्पोरेशन का एक्सपेंस माना जाएगा। अब पोस्ट इनकॉर्पोरेशन, जब कंपनी फॉर्म हो जाएगा तभी तो डायरेक्टर आएगा, पार्टनरशिप में तो डायरेक्टर नहीं होता है, उसमें तो पार्टनर होता है। तो जब कंपनी फॉर्म होगा तभी तो डायरेक्टर आएगा। तो इस तरह से इसमें अगर बोला जाए तो डायरेक्टर का जैसे फीस हो गया, डायरेक्टर से रेमुनरेशन हो गया, तो ये सब कंपनी फॉर्म होने के बाद होता है। तो इसे हम लोग क्या मानते हैं, इसलिए पोस्ट इनकॉर्पोरेशन पीरियड। देखिए इनकॉर्पोरेशन पीरियड ये रहा, इनकॉर्पोरेशन के बाद वाले को हम लोग क्या बोलते हैं, पोस्ट बोलते हैं, पोस्ट इनकॉर्पोरेशन। अब इनकॉर्पोरेशन के बाद ही तो डायरेक्टर आएगा, तो डायरेक्टर को क्या हो गया, फीस हो गया, फिर डायरेक्टर का रेमुनरेशन हो गया, या डिविडेंड, डिबेंचर, डिबेंचर कब इशू होगा, जब कंपनी फॉर्म होगा तभी, डिबेंचर जब कंपनी फॉर्म होगा तभी तो इशू होगा। तो उस टाइम के भी एक्सपेंस को हम लोग क्या बोलते हैं, कौन सा एक्सपेंस बोलेंगे, डिबेंचर के जो इंटरेस्ट होगा उसे हम लोग क्या बोलेंगे, पोस्ट इनकॉर्पोरेशन एक्सपेंस। फिर हो गया क्या, जैसे प्रिलिमिनरी एक्सपेंस हो गया कंपनी फॉर्म होने टाइम में, तो ये भी हो गया। फिर क्या हो गया, share issue expense, underwriting commission, discount on issue of security, तो ये सब जितना भी एक्सपेंस हो गया जो कंपनी फॉर्म होने के बाद होता है उसे हम लोग क्या बोलेंगे, पोस्ट इनकॉर्पोरेशन एक्सपेंस।
अब ध्यान दीजिए, अब नेक्स्ट आइटम में देखिए ऑडिट फीस। कंपनी का भी ऑडिट होता है और पार्टनरशिप का भी ऑडिट होता है। कंपनी के रूप में फर्म अगर होता है तब भी ऑडिट, ऑडिट होता है किसी एंटिटी का, या पार्टनरशिप में भी हो तब भी क्या होता है, ऑडिट होता है। तो देखिए कंपनीज ऑडिट अगर सम्स में लिख दिया जाएगा कंपनीज ऑडिट, तो हम लोग क्या मानेंगे, पोस्ट इनकॉर्पोरेशन पीरियड, क्योंकि इनकॉर्पोरेशन कंपनी के इनकॉर्पोरेशन के बाद ही ऑडिट हुआ होगा, तो ये हम लोग क्या मानेंगे, post incorporation. Tax audit, tax audit, तो देखिए टैक्स ऑडिट कंपनी का भी होता है, पार्टनरशिप फर्म का भी होता है, तो इसलिए हम लोग इसको क्या किसके बेसिस पे मान लेंगे, टर्नओवर के बेसिस पे। टैक्स ऑडिट हम लोग किसके बेसिस पे मानेंगे, टर्नओवर के बेसिस पे मानेंगे। आगे है interest on purchase consideration to the vendor, तो परचेज कंसिडरेशन के लिए मतलब हम लोग क्या मानने वाले हैं, तो देखिए परचेज कंसिडरेशन के टाइम में for the period from the date of acquisition of the business to the date of incorporation. तो देखिए ये हम लोग तीन डेट याद करते थे, एक इनकॉर्पोरेशन का ये होता था, एक्विजिशन का डेट होता था, ये होता था ईयर एंड होता था, तीन डेट हो गया। तो इनकॉर्पोरेशन से पहले और एक्विजिशन तक का, इनकॉर्पोरेशन से पहले एक्विजिशन तक का जो भी परचेज कंसिडरेशन पर इंटरेस्ट मिलेगा एक्विजिशन से लेकर के इनकॉर्पोरेशन तक का, तो हम लोग उसे क्या बोलते थे, Pre बोलते थे। तो इस टाइम में क्या माना जाएगा, Pre इनकॉर्पोरेशन पीरियड, और बाद बाकी इनकॉर्पोरेशन से लेकर के ईयर एंड तक का, from the date of incorporation, तो इनकॉर्पोरेशन से लेकर के ईयर एंड तक का जो भी इंटरेस्ट होगा परचेज कंसिडरेशन पे, उसे हम लोग क्या मानेंगे, पोस्ट इनकॉर्पोरेशन पीरियड का मानेंगे। तो यहाँ तक तो आप लोगों को कुछ प्रॉब्लम नहीं हुआ है। अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में क्या देखने वाले हैं, pre incorporation profit and losses. चलिए इसी वीडियो में देख लेते हैं। Pre incorporation profit, pre incorporation profit को कर, क्या करते हैं, it is transfer to capital reserve account, और इसे क्या किया जाता है, कैपिटलाइज किया जाता है। तो Pre इनकॉर्पोरेशन पीरियड के प्रॉफिट को हम लोग क्या करते हैं, ट्रांसफर करते हैं कहाँ पे, इसको बाद में देखते हैं।